नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस video mein Ham baat karne wale hain AC का जो duct होता है, जो हमारा ductable AC, हमारा Central AC, उसमें हम duct की मदद से कूलिंग को वहाँ तक पहुँचा देते हैं जहाँ तक हमें ज़रूरत होती है। क्योंकि बड़े एरिया में दोस्तों AC जो है स्प्लिट और विंडो वाला काम नहीं करता, एरिया के हिसाब से हमें AC की कैपेसिटी भी बढ़ानी पड़ती है। तो ऐसे में बड़े AC लगते हैं जो duct की मदद से जो हमारी ठंडी हवा उसको वहाँ तक पहुँचाते हैं जहाँ हमें ज़रूरत होता है। तो ऐसे में दोस्तों हम ऐसे duct बना लेंगे और आज के video में मैं आपको दिखाऊंगा जो हम duct बना लेते हैं उसको किस तरह से hang किया जाता है, यानी कि ceiling में कैसे लटकता है। तो उससे पहले दोस्तों जितने भी जॉइंट्स हैं उस पर आपको इस तरह से गैसकेट लगवा लेना है। ये इस तरह से आता है गैसकेट। इसका काम दोस्तों ये होता है कि जब जहाँ दो ducting एक साथ जुड़ेंगे नट बोल्ट की मदद से, तो अगर आप ये गैसकेट नहीं लगाएंगे तो वहाँ से आपकी ठंडी हवा लॉस होगी और आपका AC पूरा परफॉर्म नहीं कर पाएगा। और गैसकेट लगाने के बाद, जॉइंट लगाने के बाद इस तरह से आप उसको पूरी तरह से इंसुलेट कर दें इंसुलेशन सीट से, जैसे यहाँ पे किया है ये देखिए। तो आपको hang करने से पहले ये देखना है कि आपकी ducting में कहीं कट तो नहीं है, आपको कहीं जो ducting का लोहे का सीट है वो नज़र तो नहीं आ रहा। अगर आपको ऐसा आ रहा तो उसको तुरंत रिपेयर करें, क्योंकि जितना भी एरिया लोहा दिखेगा और जैसे उसके अंदर से हमारी ठंडी हवा रन करेगी और बाहर के टेम्परेचर से वो टच होगी तो वहीं से मॉइस्चर बनना शुरू होगा और आपकी छत पे से पानी टपकना शुरू हो जाएगा और आपकी जो AC की परफॉर्मेंस है उस पर भी ये फ़र्क डालती है सीधा सीधा। तो सबसे पहले आपको hang करने से पहले अपनी ducting को पूरा चेक कर लेना है, उसमें कहीं भी इंसुलेशन की कमी ना रहे रहे, चाहे वो जॉइंट हो चाहे वो सरफेस हो, अच्छे से इंसुलेट ज़रूर करें। उसके बाद दोस्तों नंबर आता है कि आपको ducting कैसे hang करनी, तो इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी पहले उसके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले हमें दोस्तों चाहिए हैंगिंग वाली सी चैनल, जिसमें होल कटे होते हैं और इसमें हमारा ये बोल्ट कहीं भी हम लगा सकते हैं, जगह जगह खांचे कटे होते हैं, हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। और इसकी लेंथ आती है दस फीट, हम इसकी चौड़ाई अपनी ज़रूरत के हिसाब से कटिंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें चाहिए बाहर से चूड़ी बनी हुई ये बोल्ट, ये भी दोस्तों दस फीट लंबी आती है और अलग अलग साइज़ में आती है, दस एम एम, आठ एम एम, जो भी आपको चाहिए अपनी duct की आप वेट के हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। इसमें सब में देखिए पूरा चूड़ी बनी होती है। और ये दोस्तों आपको कटिंग कैसे करना है इसकी हाइट मैं बता दूं। अगर मान लीजिए आपको छत से एक फीट नीचे duct hang करना है तो आप दो इंची के फास्टनर के हिसाब से इसको बड़ा काटें, यानी कि चौदह इंची वो हो गया, प्लस एक डेढ़ इंची आप और एक्स्ट्रा काटें नीचे नीचे ताकि आप उसमें नट आसानी से चढ़ा सकें। तो अगर मान लीजिए आपको छत से एक फीट नीचे एग्जैक्ट अपनी duct को hang करना तो आप ये जो बोल्ट है इसको आप दोस्तों बारह इंची की बजाय आप पंद्रह इंची या साढ़े पंद्रह इंची काटेंगे, जिसमें आपका फास्टनर भी इस तरह से लग जाएगा दो इंची का, क्योंकि दो इंची फास्टनर में चला जाएगा और एक डेढ़ इंची हमें नीचे नट लगाने के लिए चाहिए ताकि हमारा नट अच्छे से चूड़ियाँ पकड़ लें। कुछ जगह हमारा दोस्तों वार्सल वगैरह ले लेता है। तो इस तरह से इसको सेटअप कर लेंगे हम नीचे ही, और फिर जब हम छत में होल मारेंगे तो रोड के साथ ही फास्टनर को हम ठोक देंगे, तो इससे हमारा काम में आसानी रहेगी। तो हमें पहले ये दो आइटम चाहिए। उसके बाद दोस्तों हमें मार्किंग कर लेनी है लेंटर में, जहाँ भी जिस भी रूट पे हमें hang करना है।
उस पर हमें मार्किंग कर लेना एग्जैक्ट कि किस रूट से हमारा डक्टिंग जा रहा है और जो हमारी चौड़ाई है उस हिसाब से हम एक होल से दूसरे होल की डिस्टेंस उसी हिसाब से रखेंगे। मान लीजिए अगर हमारा डक्टिंग का चौड़ाई चौबीस इंची है तो हम पहला होल मारेंगे और उस होल से दूसरा होल जो है चौड़ाई की तरफ चौबीस या साढ़े चौबीस इंची पे मारेंगे, ताकि हमारी जो डक्टिंग है एकदम बिल्कुल उसके अंदर फिक्स हो जाए। तो सबसे पहले हम दोस्तों मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद होल करेंगे हैमर मशीन की मदद से, और होल करने के बाद जो आपको मैंने दिखाया था बोल्ट जिसमें फास्टनर लगा था उसको इस तरह से दीवार में लगा करके, छत में लगा करके उसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे। आपको बोल्ट को अच्छे से टाइट करना है, लूज नहीं छोड़ना है, क्योंकि दोस्तों इस पर डक्टिंग टंगेगी, डक्टिंग में भी वेट होता है। अगर आप इसको लूज छोड़ देंगे और किसी दिन अगर ये निकल गया तो आपकी डक्टिंग किसी के सर वगैरह पे गिर सकती है। तो इस चीज़ में आप लापरवाही ना करें, अच्छे से आप इसका जो नट है उसको टाइट कर दें, जो कि फास्टनर में जाके अच्छे से टाइट हो जाए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जिस हिसाब से हम कर रहे हैं दोस्तों, इस हिसाब से आप कर सकते हैं आसानी से। इस काम में दोस्तों ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं है, आपको सिर्फ ड्राइंग पढ़ना है और ड्राइंग पे किस तरफ से रूट दे रखा है उसी हिसाब से आप इसको होल वगैरह करके अपनी जो डक्टिंग है उसको रन करा सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं होता है। तो जैसे ही दोस्तों हम हमारे जो बोल्ट टाइट कर लेते हैं, उसके बाद एक सिरे पे किसी भी तरफ आप बोल्ट पे जो दो बोल्ट लगा उनमें एक में से आप ऐसे ये जो हमारी हैंगिंग वाली सी चैनल इसको ऐसे डालेंगे एक होल में और नीचे से हम लगा देंगे दोस्तों नट, और एक तरफ से ऐसे हम खुला छोड़ देंगे। जैसे आप देख पाएंगे हमने तीन लगा लिए हैं यहाँ पे, दो हमारे बिल्कुल जो Duct है उसके जो एक छोर होगा स्टार्टिंग वाला, एक एंडिंग वाला और एक रहेगा सेंटर में। आप अपनी Duct की लेंथ के हिसाब से दोस्तों ये सिलेक्ट करेंगे कि आपको कितने जगह पे पॉइंट देने हैं हैंगिंग वाले और कितना आपकी Duct में वेटिंग है, ये सब मैटर करता है। अगर बड़ी Duct है तो आप इसकी जो बोल्ट है उसकी मोटाई भी बढ़ाएंगे, फास्टनर की भी मोटाई बढ़ाएंगे, चैनल की क्वालिटी पे भी आप ध्यान देंगे, और जो डिस्टेंस हमने जैसे यहाँ तीन दिया इसको हो सकता है आपको चार या पाँच करना पड़े। तो आप जो भी आपकी साइड पे ज़रूरत है, जो जैसा आपकी Duct बन रही है उस हिसाब से आप ये डिसीज़न उसी टाइम लेंगे। हमारे यहाँ पे जो डक्टिंग है उसके हिसाब से दोस्तों तीन हैंगर हमारे इनफ हैं, इसलिए हमने ये तीन हैंगर लगा दिए हैं। अब बारी आती है दोस्तों इसके अंदर हमें Duct को hang करना है। तो Duct को hang करने की क्या ट्रिक्स हैं अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और दोस्तों आपको ध्यान रहे ये जो काम है क्योंकि हाइट पे होता है, Duct में भी वेट होता है, और Duct जो जिस पत्ती की बनी होती है, जिस चादर की, वो काफ़ी शार्प होती है, तो ये काम सावधानी से करने वाला होता है। अगर इसमें थोड़ी लापरवाही हुई तो काफ़ी चोटें लग सकती हैं इंसान को। तो अब हम ले आए हैं दोस्तों हमारी Duct, इस तरह से आप देख पाएंगे। अब हम इसको दोस्तों hang करने वाले और हमारे जो है दो से तीन लोग हैं जो इसको hang कर देंगे। इसके लिए दोस्तों जो एक तरफ हम क्या है जो चैनल लगाई है उसके दोनों सिरे बोल्ट की मदद से टाइट कर देंगे। देख पा रहे हैं आप, उसके दोनों सिरे टाइट है तो एक सिरा हमने उसमें डक्ट का डाल दिया है, उधर से हमारी जो डक्ट है वो हैंग हो गई है। बाकी के दो जो हमारे हैंगर हैं उनमें जो चैनल है हमने एक ही तरफ से बोल्ट में डाली है, एक तरफ से नहीं डाली है। तो ऐसे में देखिए इसको हमने ऊपर खड़े करके जो एक तरफ जब हमारा चैनल दोनों बोल्ट तरफ बोल्ट से बंधी हुई है उसमें हमने डाल दिया है। उसके बाद दूसरी तरफ जो है दोस्तों हम सीढ़ी की मदद से या स्क्वायर फोल्डिंग की मदद से इसको ऊपर करेंगे और जो हमारी ट्रे सी चैनल जो हमारा हैंगर है एक ही तरफ लगा हुआ है, इसमें हैंगर को के अंदर हम ये डक्टिंग फंसा करके दूसरे बोल्ट में फंसा देंगे तो ये हमारी रेस्ट कर जाएगी, रुक जाएगी। उसके बाद हम, हमें जहाँ भी इसको ऊपर नीचे करना है हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम इसको ऐसे टेम्परेरी रोक देंगे ताकि ये गिरे ना और हमें आइडिया भी आ जाए कि हमारी कितनी जगह ले रही है, जहाँ पे हमें लगाना था वहाँ है या नहीं है। तो इस तरफ से आप देखेंगे कोई भी आदमी नहीं है। यहाँ पे हमने दोनों हैंगर के बोल्ट में चैनल को टाइट कर लिया था, एक सिरा इसमें फंसाया। दूसरी तरफ से दोस्तों आप देखेंगे एक आदमी इसको सीढ़ी पे लेके जा रहा है और दूसरी तरफ जो हमने दूसरे सिरे पे बोल्ट और जो हैंगर की चैनल लगाई है अब वो हम इसमें फिट कर देंगे। तो हैंगर की चैनल एक बोल्ट में तो लगी हुई है, अब दूसरे बोल्ट में इसको लगा देंगे और ये हमारी जो है डक्टिंग हैंग हो जाएगी, फिर ये हिलने वाली नहीं है। तो इस तरह से देख पाएंगे आप, ये इसको टाइट कर रहे हैं। तो पीछे वाला सिरा दोस्तों ऑलरेडी हमारा हैंग है, आगे वाला भी अब ये देखिए जैसे ही हमारा नट लग गया तो ये हमारी जो है डक्टिंग कंप्लीट हो गई है। इसके बाद दोस्तों हमें इसको कितना ऊपर नीचे करना है हम बाद में डिसाइड करके इसको कर सकते हैं। हमें सिर्फ जो नीचे के नट हैं उनको टाइट या लूज़ करना है, तो जितना हम उसको टाइट करेंगे ऊपर उठ जाएगी, जितना लूज़ करेंगे डक्ट हमारी नीचे आती चली जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों ductable या जो हमारी Central AC होती हैं उनकी डक्टें hang की जाती हैं और ये कभी दोस्तों हिलेंगे नहीं, कभी गिरेंगे नहीं, क्योंकि ये जो फास्टनर वगैरह काफ़ी हैवी होते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप भी अपनी साइट पे या घर पे डक्टिंग बनवा करके अच्छे से इंसुलेशन करवा के ऐसे hang करा सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको दो तीन बातें ऐसी हैं जिसके खास ध्यान रखना है। एक तो सबसे पहले आपको जो आपने duct बनाई है उस पर इंसुलेशन अच्छे से होना चाहिए, चाहे वो ज्वाइंट हो चाहे वो सरफेस हो। उसके बाद जो आप फास्टनर वगैरह रोड वगैरह है वो आप अपनी डक्टिंग के वेट के हिसाब से सिलेक्ट करें ताकि कभी भी ये हिल ना जाए। तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कीजिएगा और दोस्तों इस चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर नए तरीके से नए ज़माने के हिसाब से किस तरह से सिविल और इंटीरियर के काम आजकल होते हैं उससे जुड़े हुए नए नए वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं।